जब बोया पेड बबूल का तो आम कहां से होए ये कहावत पाकिस्तान के उपड बिल्कुल सटीक बैठती है और वो इसलिए बैठती है क्योंकि कल ही इरान के रेविलूशनरी गाड्स ने पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रात में ताबर तोड कई अटाक कर दिये एक बड़ की संगठन जैश अल अदर की ठिकान उपर इस हमले में सीन बच्चियां खायल हुई है गंभी रूप से जबकि दो बच्चे की मौत हो गई है लेकिन जैसा ही अटैक हुआ पाकिस्तान तल मिला गया बॉखला गया और अननफाना में एक स्टेक्मेंट जारी कर दी और स्टे सामने से स्टेटमेंट यह आया था कि महस कुछ कवे मारे गए हैं और कुछ पेड़ ही गिरे हैं कोई बढ़ा अटैक नहीं हुआ है कम से कम अपकी बार तो सच को बूला आपकी बार तो माना कि हां इरान की ओर से अटैक हुआ है आप कि यहां कुछ लोग मारे गए हैं लेक वें अटाइक के जिसमें 88 civilians मारे गए हैं और कई हजार लोग घायल भी हुए हैं ये कैसे भूल गया और दूसरा पॉइंट तो ये कि आप तो आतंग की संगठन नहीं थे आपकी और से दावा तो यह किया जाता था कि हम आतंग को पनाह नहीं देते हैं ये कैसे हो गया कि पाक पाकिस्तान आप आतंगबाद को पनाह देते हैं ये तो रही पाकिस्तान की बात लेकिन पाकिस्तान को इस्तमाल कैसे दिया जा रहा है वोर्ड-वोर्ड की तरफ इसका जिक्रह हम कर लेंगे दरवसल इरान ने दो दिन पहले ही एस ट्राइक की थी हमला किया था इराक और सीरिया पर इराक पर इसलिए अटैक किया क्योंकि इरान में जब जनरल सुन्डे मानिक की डेथ अनिवर्सरी मनाई जा रही थी वहाँ पर जब मजमा लगा हुआ था जो लोई कटा हुए थे उस पर आइस आइस द्वारा अटैक कर पर इरान की 오른 बात को की घमच्चेम छीया बढ़ घया और इरान का मानना यह था कि आरग में मौशुर्ट एंस इस वहाँ पर है उसकी जो एजेंस है वहाँ पर मौजूद है वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं यह दो जगों पर अटक किया गया अब समझें इस बात को कि मिडल इस में पहले ही बहुत जादा गर्मा-गर्मी बढ़ गई है मिडल इस की अगर बात करें तो सबसे पहले यमन का दिगर करेंगे यमन के चाहे हूती विद्रोही हो या फिर गाजा में हमास हो या फिर पलिस्टाइन में फिलिस्तीन में हिजबुल्ला हो इन सबकी जो चाबी है वो इरान के पास है और ऐसे में अब अमेरिका जो सुपरफावर कंट्रीज है वो डरी हुई है क्योंकि उन्हें खतर सता रहा है वर्ड वॉर होने का और ऐसे में इस वर्ड वर से कैसे निपता जाएगा इस बात का उन्हें लगताथ ड़ सताने elabor है और क्योंकि पाकिस्तान को अमेरिका हमेशा से प्रॉक्सी के तूर पर इससेमाल करता रहा है फाकिस्तान ने हमेशा से ही अमारिका की रहनुमाई की है पाकिसान मदद देता रहा है और ऐसे में अमेरिका पाकिसान को इस्तमाल भी करता रहा है चाहे अफगानिस्तान में एर स्पेस का इस्तमाल करना हो पाकिसान का इस्तमाल करना हो पाकिसान की जमीन का इस्तमाल करना हो क्या आपकी बार भी पाकिस्तान जो है, वो अमारेका के हाथों भी कटपुतली बन रहा है, ये बड़ा सवाल है, क्या जो Middle East है, वो World War की तरफ आगे बढ़ रहा है, ये भी एक सवाल है, लेकिन इस बीच आपको ये भी बता, ये बड़ा जल्चस्प है, जल्चस्प ये है, क थाली में आप लोग खा रहे हैं उसी थाली में छेद कर रहे हैं और फिर बात रहनुमाई की करते हैं लेकिन पाकिस्तान ने यह जो गलती करी है यह उसे भारी पड़े वाली है